Hello guys welcome back. कल हमने आपकी Neuron की स्ट्रक्चर और इसके बारे में सब कुछ पढ़ा था। तो अभी हम नेक्स्ट एक चीज़ आपको यहाँ दिख रही होगी, माइन माइलिनेटेड Neuron और नॉन माइलिनेटेड Neuron. अब मैंने आपको बताया था माइलिन शीथ क्या है, किसके ऊपर होती है। पहले एक्सोन होती है, फिर एक्सोलीमा होती है, फिर माइलिन शीथ होती है। माइलिन शीथ के भी ऊपर क्या होती है, न्यूरिलीमा। ये इस तरीके से चार होती हैं। अब माइलेटेड Neuron वो होगी जिसके ऊपर माइलिन शीथ होगी, और नॉन माइलेटेड Neuron कौन सी होगी जिसके ऊपर माइलिन शीथ नहीं होगी। इस चीज़ को आप यहाँ क्लियरली नहीं देख सकते हो, पर एक डायग्राम है जिसके अंदर आप इसको क्लियरली समझ सकते हो कि क्या अब माइलिन शीथ आपकी किस वजह क्या काम कर रही थी। कल आपने पढ़ा था वो क्या कर रही थी, लीकेज से प्रिवेंट कर रही थी। मैसेज आपका लीकेज नहीं हो रहा था। किस चीज़ में हेल्प कर रही थी वो, आपकी इंसुलेटर की तरह काम कर रही थी। अब ये डायग्राम देखिए, इसमें आपको दोनों तरीके के दिखाए हैं, माइलिन के भी और नॉन माइलिन के भी। ये जो डायग्राम है ये आपका माइलिनेटेड Neuron का है, ठीक है। इसके अंदर आपको जो ये दिख रहा है ये क्या है, आपकी एक्सोन है, ठीक है। येलो येलो ये क्या है आपकी एक्सोन। एक्सोन के ऊपर आपकी क्या होगी, एक्सोलीमा होगी। एक्सोलीमा के ऊपर ये आपकी क्या है, माइलिन शीथ है। अब इस डायग्राम के अंदर देखिए ये आपकी एक्सोन्स हैं, बंडल ऑफ एक्सोन्स हैं ये। क्या इनके ऊपर ऐसी ऐसी कोई चीज आपको दिख रही है? नहीं। तो इसके अंदर क्या नहीं है आपका, माइलिन शीथ नहीं है। स्क्वान सेल क्या थी आपकी, न्यूरोग्लिया है ये एक तरह से, ठीक है। न्यूरिलीमा जो आप पढ़ रहे थे वो क्या है, ये है। तो एक्सोन, एक्सोन के ऊपर एक्सोलीमा, एक्सोलीमा के ऊपर माइलिन शीथ, माइलिन शीथ के ऊपर भी आपका क्या, न्यूरिलीमा। तो इस नॉन माइलेटेड Neuron के अंदर ना माइलिन शीथ होगी ना न्यूरिलीमा होगा, ठीक है। ये सारी चीजें आपकी, ये क्या है, स्क्वान सेल का साइटोप्लाज्म है जो आपका, ये एक्सोन, ये स्क्वान सेल, ये स्क्वान सेल का न्यूक्लियस, ठीक है। इस डायग्राम के अंदर आपको ये बताया गया है क्लियरली कि आपका क्या नहीं होगा, माइलेटेड और नॉन माइलेटेड Neuron के बीच में डिफरेंस क्या है। आपको पता चल गया होगा डिफरेंस। ये वाली जो कवरिंग है माइलिन शीथ की, जो इस एक्सोन को क्या कर रही है, प्रोटेक्ट भी कर रही है और क्या नहीं होने दे रही है, मैसेज का बाहर लीकेज नहीं होने दे रही है, ठीक है। नेक्स्ट आज हम जो पढ़ेंगे वो है आपका, जहां से आज का हमारा लेक्चर शुरू होता है, वो है Properties Of Neuron, ठीक है। हमने Neuron का डायग्राम, उसके स्ट्रक्चर और माइलेटेड नॉन माइलेटेड दो तरह की neurons हमने पढ़ ली हैं। अब नेक्स्ट है जो आपका वो है प्रॉपर्टीज। आपकी neurons भी एक तरह की सेल हैं, पर इनकी कुछ स्पेशलिटी है, तो वो आपको यहाँ पे बताई गई है, एक इरिटेबिलिटी और एक कंडक्टिविटी, ठीक है। दोनों का मतलब क्या है वो आप देखिए। इरिटेबिलिटी जो प्रॉपर्टी है एक Neuron की, उसका मतलब है ability to initiate the nerve impulse, In response to stimuli, ठीक है, एबिलिटी टू इनिशिएट, शुरू करने का, नर्व इंपल्स यानी message, in response to stimulus यानी कोई चेंज, ठीक है, अगर आपकी बॉडी में बाहर या अंदर, आउटसाइड द बॉडी या इनसाइड द बॉडी कोई भी चेंज होता है, स्टिमुलस का मतलब क्या, कोई भी चेंज होता है उसके रिस्पॉन्स में मैसेज को शुरू करने की एबिलिटी किसको क्या कहते हैं, इरिटेबिलिटी। ठीक है, इसको मैंने आपको नीचे से समझाया क्या, आपकी बॉडी के अंदर या बाहर कोई भी चेंज या स्टिमुलाई आता है उसके रिस्पॉन्स में नर्व इंपल्स या फिर मैसेज इनिशिएट शुरू करने की एबिलिटी को इरिटेबिलिटी कहते हैं। ठीक है, ये प्रॉपर्टी आपकी किसकी है, Neuron की, यानी Neuron खुद कैपेबल है किसी भी चेंज के रिस्पॉन्स में मैसेज को शुरू करने के। तो अब आपका आउटसाइड द बॉडी क्या क्या चेंजेस आ सकते हैं, अगर आपको कोई टच करता है वो भी आपको पता चलता है, आप हॉट या कोल्ड सब्सटेंस को टच करते हो वो भी पता चलता है, कितने प्रेशर से टच हो रहा है वो भी आपको पता चलता है, या फिर लाइट वेव्स, ठीक है, बाहर से आंखों में लाइट वेव्स जैसे लगती हैं ज़्यादा कम, उस हिसाब से आपकी आंख की जो neurons हैं वो कैप्चर करती हैं और आपका मैसेज जनरेट करवा देती हैं। ब्राइट लाइट में आंखें आपकी बंद होने लग जाती हैं और डार्क लाइट में आपकी आंखें क्या हो जाती हैं, और ज़्यादा वाइड होने लग जाती हैं। इनसाइड द बॉडी आपको क्या क्या चेंजेस देखने को मिल सकते हैं। इनसाइड द बॉडी आपकी बॉडी के अंदर मान लो सी ओ टू या ओ टू का कंसंट्रेशन चेंज होने लग जाए, आपकी बॉडी की पी एच वैल्यू चेंज होने लग जाए, ठीक है, तो उस चेंज को भी क्या, उस चेंज के रिस्पॉन्स में आपकी बॉडी क्या करे, मैसेज को शुरू करे, तो उसको आप क्या बोलोगे, इरिटेबिलिटी। तो इरिटेबिलिटी क्या है, प्रॉपर्टी है Neuron की। नेक्स्ट आपका जो इसका प्रॉपर्टी है वो है कंडक्टिविटी। ठीक है, कंडक्टिविटी, कंडक्टिविटी का मतलब क्या है, ability to transmit an impulse. Ability to transmit an impulse is called the conductivity. अब शुरू भी कर सकती है Neuron और उस मैसेज को आगे क्या कर सकती है, ट्रांसफर भी कर सकती है, ट्रांसमिट भी कर सकती है। तो इसको किसी और चीज़ की जरूरत ही नहीं है Neuron को, ये खुद अपना मैसेज इनिशिएट कर सकती है और खुद ही अपना मैसेज क्या कर सकती है, आगे पास भी कर सकती है। ठीक है, तो ये आपकी दो इम्पोर्टेंट क्या है प्रॉपर्टीज थी Neuron की। नेक्स्ट जो टॉपिक आज का है आपका वो है टाइप्स Of Neuron. ठीक है, अब Neuron की एक प्रॉपर्टी मैंने आपको बताई थी कि it is the structural and functional unit of the body. तो उसी एक बात के बेस पे आपकी जो neurons हैं उनका मैंने दो तरीके से डिवीजन किया है, based on structure, based on function. ठीक है, बेस्ड ऑफ स्ट्रक्चर आपकी neurons कितनी तरह की होती हैं और फंक्शन के बेस पे कितनी तरह की होती हैं वो आपने पढ़ना है। ठीक है, तो फंक्शन की ये तो आपने पढ़ी भी होंगी, सेंसरी, मोटर और मिक्स्ड नर्व या neurons. ठीक है, ये क्या होती हैं आपकी फंक्शन के बेस पे आपकी neurons की टाइप है। सेंसरी को आप आफरेंट भी बोलते हो।